राज्य में 1 अक्टूबर 2023 को 21,000 से अधिक पदों पर सिपाही बहाली की परीक्षा शुरू हुई थी। इसका प्रश्न पत्र परीक्षा के घंटे भर पहले वायरल होने के बाद इसे रद्द करना पड़ा था। इस मामले की जांच कर रही ईओयू की टीम को हाल में कुछ अहम सुराग मिले हैं। इसमें प्रश्न पत्र बेचने या इस परीक्षा में चयनित कराने समेत अन्य सभी तरह के लेन देन में हवाला का उपयोग हुआ है। सारगना से लेकर नीचे तक के तमाम लेन देन हवाला के ही जरिए होने की साक्ष्य मिले हैं। आपको बता दें कि मामले की जांच कर रही ईओयू की 22 सदस्यीय एसआईटी, जिसे विशेष जांच दल को हवाला लेन देन से जुड़े कई अहम सुराग मिले हैं। फिलहाल एसआईटी तह तक जाकर इसमें शामिल मुख्य आरोपित की पहचान कर उसे दबोचने की कवायद में जुटी है। एसआईटी सिपाही भर्ती paper leak मामले में परीक्षा को आयोजित करने वाली केंद्रीय चयन परिषद के वरिष्ठ अधिकारियों से भी जल्द पूछताछ कर सकती है। सभी संबंधित पदाधिकारियों से पूछताछ के लिए जांच दल के स्तर से तैयारी शुरू किए जाने की सूचना है। सूत्रों के मुताबिक केंद्रीय चयन परिषद के एसआईटी ने paper leak से जुड़े कई कागजातों की मांग की है, लेकिन इसमें काफ़ी कागजात अब तक जांच एजेंसी को नहीं मिली है। इसकी मांग फिर से की जा रही है। आपको बता दें कि अब तक paper leak मामले में प्रश्न पत्र वायरल करने वालों को लेकर इसे प्राप्त करने वालों तथा जिले में इसे हल कराकर केंद्रों में इलेक्ट्रॉनिक गैजेट की मदद से चोरी कराने के लिए सेटिंग केंद्रों से जुड़े 212 अपराधियों की गिरफ्तारी हो चुकी है, परंतु अब इसका मुख्य सरगना पकड़ में नहीं आया है, ना ही वह स्पष्ट रूप से चिन्हित हुआ है जहां से इसका प्रश्न पत्र लीक हुआ था। एसआईटी के स्तर पर अब तक करीब 70 लोगों से पूछताछ की जा चुकी है। कईयों को नोटिस देकर बुलाया गया था और उनसे पूछताछ कर बयान दर्ज किया जा चुका था। इस मामले में कुछ महीने पहले ईओयू ने ईमेल आईडी और फोन नंबर जारी कर आम लोगों से भी जानकारी मांगी थी। इसमें भी कई अहम जानकारी मिली है। आपको बता दें कि 1 अक्टूबर 2023 को सिपाही बहाली का आयोजन हुआ था। इसकी पहली बहाली का प्रश्न पत्र लीक हो गया था। इसके बाद दो से तीन दिनों में 18 जिलों में 75 FIR दर्ज कराई गई थी। फिर 7 अक्टूबर 2023 को ईओयू ने डीआईजी के नेतृत्व में एक एसआईटी गठित की थी। 18 अक्टूबर 2023 को ईओयू के जांच का जिम्मा डीजीपी को सौंपा गया था। सत्यता साबित होने पर 31 अक्टूबर 2023 को ईओयू ने दर्ज की थी FIR.
ईओयू के केस टेक ओवर करने से पहले तक सिपाही paper leak मामले में 75 FIR दर्ज हो चुकी थी। ईओयू के 31 अक्टूबर 2023 को इस मामले में अपने स्तर पर FIR दर्ज कर समुचित जांच शुरू कर दी। आपको बता दें कि सभी जिलों में दर्ज हुई FIR को अपने पास मंगवाकर इनकी समीक्षा की गई है। इसके तहत सारण में 11, भोजपुर में 10, भागलपुर में 9, नालंदा में 7, नवादा में 6, सहरसा में 5, लखीसराय एवं पटना में 4, रोहतास, मुंगेर एवं मधेपुरा में तीन और तीन, जहानाबाद एवं मुंबई में दो दो तथा अरवल, मोतिहारी, औरंगाबाद, बेगूसराय एवं शेखपुरा में एक एक में FIR दर्ज हुई थी। Bureau report, Patna.